दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी छात्रों को बताने वाले हैं कि ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के अंतर्गत अगर आप लोग बीए, बीएससी, बीकॉम या दोस्तों एमए, एमएससी या एमकॉम कर रहे हैं तो दोस्तों आप लोग सभी छात्रों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चलिए यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी की ओर से और साथ ही कुछ न्यूज़ जो आए हैं उसके बारे में मैं आपको यहाँ पे अपडेट देने वाला हूँ। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको किसी भी प्रकार की परेशानियाँ हो रही है और कुछ भी जानना है तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग Telegram विजिट कीजिए, जहाँ पर मैं जो भी यूनिवर्सिटी की ओर से रिलेटेड अपडेट आता है मैं आप सभी लोगों को वहाँ पर दे देता हूँ। तो सबसे पहले जानिए यहाँ पे पार्ट वन वाले स्टूडेंट का हिंदी ऑनर्स का ऑनलाइन क्लास कक्षा आज से शुरू होने वाली है। वहीं पे जो स्टूडेंट स्नातक प्रथम खंड के हैं और जिनका ऑनर्स सब्जेक्ट मैथ है उन छात्रों को कल से ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोगों को मैंने पहले वीडियो में बताया था कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। अगर आप लोग नहीं किए हैं तो Telegram ज्वाइन कीजिए ताकि आपको जब भी ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो तो आपको लिंक दिया जाएगा, उस लिंक के माध्यम से आप लोग गूगल मीट में ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए अब बात रही कि यहाँ पे बताया गया है कि अगले दोस्तों वहीं पे बात करें अगले माह क्रमवार में खुल सकता है शैक्षणिक संस्थान। इसके बाद दोस्तों आप लोगों का यूनिवर्सिटी की ओर से भी जल्द ही अपडेट दिया जाएगा। दोस्तों पाँच जून से जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज बंद किया गया था वो तो खोल दिया गया है, लेकिन दोस्तों परेशानी की बात यह है कि राजभवन की ओर से जब तक किसी भी प्रकार का नोटिस नहीं दिया जाएगा तो पार्ट वन के स्टूडेंट हो या पार्ट टू के स्टूडेंट, उन सभी छात्रों का या पार्ट थर्ड के हो, उन सभी छात्रों का यहाँ पे न एग्ज़ाम का कोई भी प्रोसेस नहीं होने वाला है। तो इसके लिए आप लोग को राजभवन की ओर से नोटिस आने तक आप लोग को इंतज़ार करना पड़ेगा। इसके साथ ही रिलेटेड एक न्यूज़ आई है जो आपके सामने यहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी यहाँ इसके साथ देने वाला हूँ। तो दोस्तों ये न्यूज़ काफ़ी वायरल हो रहा है। तो दोस्तों स्नातक प्रथम खंड 2020 से 23 एवं पीजी फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा फॉर्म भरने से जिन छात्र एवं छात्राएं वंचित हो गए हैं उनको एक और मौका यूनिवर्सिटी की ओर से मिल सकता है। फिर से शीघ्र तिथि जारी होने की उम्मीद बताई जा रही है। तो दोस्तों काफ़ी सारे छात्र तो हैं ही जो अभी तक अपना एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाए हैं, तो वो छात्र अगर यूनिवर्सिटी डेट नहीं जारी करता है तो इसके लिए दोस्तों अपने कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए। इसके बाद दोस्तों आप लोग का एग्जामिनेशन फॉर्म हो सकता है तो फिलअप हो जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे दूसरे नंबर पे वायरल होने वाला चीज़ है स्नातक प्रथम खंड सत्र 2021 से 24 में ऑनलाइन की प्रक्रिया शीघ्र ही शुरू की जाएगी। छात्रों को जून माह के अंत तक या जुलाई के प्रथम सप्ताह तक इंतजार करना पड़ेगा। तो ये खास तौर पे सही बात है क्योंकि आप लोग को जून में किसी भी प्रकार की एडमिशन का कोई भी प्रोसेस स्टार्ट नहीं होने वाला है, लेकिन जब भी सिंडिकेट की बैठक होती है तो आप लोग को इसके बारे में डिसीजन मिल जाएगा।
इसके बाद दोस्तों बात करते हैं स्नातक द्वितीय खंड सत्र 2019 से 22 के कुछ कॉलेजों में नामांकन की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। कुछ कॉलेजों में नामांकन शुरू नहीं हुई है। जुलाई तक सभी कॉलेजों में नामांकन शुरू हो जाएगी। अगर नामांकन न होती है तो परीक्षा फॉर्म के साथ आपका नामांकन ले सकते हैं। ये भी राइट बात है। कुछ कॉलेजों में अभी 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 नामांकन की तिथि जारी की गई है, कुछ कॉलेजों में नहीं की गई है। तो दोस्तों ऐसे में जुलाई तक जुलाई तक आप लोग का यहाँ पे नामांकन का प्रोसेस बताया जा रहा है। अगर नहीं करा पाते हैं तो आप लोग को जिस समय परीक्षा फॉर्म भराएगा उसी समय आपका नामांकन हो जाएगा। ये एकदम राइट बात है। इसके साथ चौथे नंबर पे स्नातक प्रथम खंड 2020 से 23 एवं स्नातक तृतीय खंड 2018 से 21 की परीक्षा को लेकर अभी कोई खबर नहीं है। कोरोना की स्थिति सामान्य होते ही राजभवन की हरी झंडी मिल जाने के बाद परीक्षा की तिथि घोषणा की जाएगी। जुलाई माह तक छात्रों को इंतजार करना पड़ सकता है। तो खास तौर पे तो 26 जुलाई तक आप लोग का ऑनलाइन क्लास चलने ही वाला है। इसके साथ ही पार्ट वन वाले स्टूडेंट का सात जून तक क्लास चलने वाला है। इसके साथ ही एग्जाम का प्रोसेस होगा। ये जून लास्ट करते करते आप लोग को अगस्त में जाके एग्जाम हो सकता है। पाँचवें नंबर पे है स्नातक प्रथम खंड 2020 से 23 एवं स्नातक यहाँ पे द्वितीय की जगह पे तृतीय होना चाहिए। तृतीय खंड 2018 से 21 में जो छात्र ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भर चुके हैं वो 15 जून तक या 15 जून के बाद अपने कॉलेज में जाके निश्चित रूप से जमा कर लेना है। और कॉलेज पर निर्भर करता है कि आपके कॉलेज किस तिथि को फॉर्म जमा करने का तिथि जारी करता है। हालांकि दोस्तों काफ़ी सारे कॉलेजों में पार्ट वन और पार्ट थर्ड के स्टूडेंट को एग्जामिनेशन फॉर्म और रजिस्ट्रेशन फॉर्म जमा करने की तिथि जारी कर दी गई है। तो आप लोग जाके अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म और एग्जामिनेशन फॉर्म दोनों जमा कर सकते हैं। दोस्तों I hope इस वीडियो के माध्यम से सारी जानकारियाँ मिल गई होगी। और अगर किसी प्रकार की समस्या है, जानकारी लेना चाहते हैं तो आप लोग को नीचे में वेबसाइट का लिंक दिया गया है, जहाँ पे जाइए और अपना एग्जाम की तैयारी ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।